धनबाद में लगी आगजनी की घटना लगातार दो दो बड़ी घटना हुई, जिसमें कि एक देखा आपने जैसे डॉक्टर दंपति की मौत हुई, साथ में और कुछ स्टाफ की भी मौत हुई थी। उसके बाद जो गैस कांड हुआ, जो अपार्टमेंट में कांड हुआ, उसके बाद से नगर निगम ने कुछ दिन पहले ही जो एक दस सदस्यीय टीम बनाई थी, वो टीम आज लगातार चार दिन से अपने चीरा चास के हर वो अपार्टमेंट को चेक कर रही है, देख रही है कि कहाँ बिल्डिंग बायलॉ से काम हुआ है कि नहीं हुआ है, फायर की, फायर का काम है कि नहीं है, इन सभी चीज़ों की जांच हो रही है। मैं आपको बताते चलूँ कि जो भी लोग चास में अपना आशियाना खरीदने का तैयारी करते हैं, अपार्टमेंट खरीदने का तैयारी करते हैं, बिल्डर बिल्डर जो है जब भवन बेचना रहता है तो अपनी तो सारी जिम्मेवारी बता देते हैं कि इस चीज़ में ये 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 सारी चीज़ें रहेंगी, बिल्डिंग बायलॉ से जुड़ी हुई हर वो चीज़ें रहेंगी। लेकिन अधिकतर चास के इस चीरा चास जो बसे हुए हैं, आप देख सकते हैं कि तमाम अपार्टमेंट एरिया है, जो लोग रह रहे हैं वो ख़तरे से कम नहीं है। अधिकतर जगहों पर जो नगर आयुक्त ने जो टीम बनाई थी उसमें जो टीम में जांच चल रही है, उस सभी जांच में आपको जो अभी तक बातें सामने आ रही हैं कि अधिकतर बिल्डरों ने बिल्डर बिल्डिंग बायलॉज का पालन नहीं किया है। आप देख सकते हैं कि पूरी टीम जो है वो घूम रही है। हमारे साथ बात करने के लिए कार्यपालक पदाधिकारी हैं जिनके नेतृत्व में ये टीम चल रही है। मैडम, जो जांच चल रही है चार दिनों से, क्या क्या मिला इस चार दिनों में? अधिकतर अपार्टमेंट में आपने जाके जांच किया है, क्या मिला है?
अभी तो हम लोग जाँच कर ही रहे हैं और जो हम लोग को जो भी फाइंड आउट आएगा वो हम लोग सर को सबमिट करेंगे।
जी। ऐसे मैम कुछ कुछ तो बताएं कि क्या जांच में जो अपार्टमेंट नए पुराने हैं उसमें क्या फायर की सिस्टम की व्यवस्था दिख रही है, या फिर जो बिल्डिंग बायलॉज के तहत जो नक्शा पास होता है उन चीज़ों का क्या पालन किया गया है?
इसी की तो जांच के लिए टीम आई है। अभी हम लोग आपको डिस्क्लोज करना नहीं चाहते हैं, ठीक है?
फिर भी कुछ तो बताएं मैडम कि लोग जानना चाहेंगे कि क्या रिजल्ट क्या निकल रहा है कुछ जो भी।
ठीक है, ये बात बता दिया जाएगा आपको।
चलिए मैडम अपने अपना रिपोर्ट आ, सब चीज़ दबा के रखना चाह रही हैं कि नगर आयुक्त को बताएंगी कि क्या क्या इसमें इस जांच में मिला है। अधिकतर अपार्टमेंट और जो भी बहुमंजिला इमारतें हैं उन सभी की जांच की जा रही है। हमारे साथ बात करने के लिए फायर से भी जुड़े हुए सर हैं। सर, क्या लग रहा है, अपार्टमेंट घूम रहे हैं, क्या दिखा आपको? फायर से जो जुड़ी हुई चीज़ें हैं वो क्या दिख रहा है कि लोग सेफ्टी में हैं?
नहीं, अभी तक जो जांच चल रही है, जो टीम गठित किया गया है, उसमें अधिकतर जो बिल्डिंग बना हुआ है अपार्टमेंट, चाहे पंद्रह मीटर से ऊपर हो चाहे पंद्रह मीटर से नीचे हो, लगभग फायर सेफ्टी का नहीं के ही बराबर बराबर व्यवस्था की गई है। इसकी जांच पड़ताल कमेटी कर रही है। अंतिम निष्कर्ष आने पर फिर इसका जो है क्या प्रक्रिया होगा।
अभी क्या लगा सर कि मैंने कुछ पैमाना तय किया गया है पंद्रह मीटर से ऊपर या पंद्रह मीटर से नीचे के बिल्डिंग की जांच होगी?
नहीं, बिल्डिंग तो सब हम लोग जांच कर रहे हैं, पंद्रह मीटर से ऊपर हो चाहे पंद्रह मीटर से नीचे हो, वो को मायने नहीं रखता है। मैं मायने रखता है कि अग्नि सुरक्षा से संबंधित क्या क्या उपकरण है और यहाँ क्या व्यवस्था कराई गई है। उसके एवज में नहीं लग रहा है ढंग की कोई व्यवस्था किया गया है।
तो आप सावधान हो जाए, जो चास चीरा चास में अपार्टमेंट खरीदने वाले लोग हैं वो पहले बिल्डिंग का पूरा बायोलॉज देख लें कि वह बिल्डिंग बिल्डिंग बायोलॉज के तहत बनी है कि नहीं बनी है, फायर की सुविधा है कि नहीं है, इन सभी चीज़ों की जांच कर लें। आप देखिए कि पूरे नगर निगम की टीम टीम जो है और जेई है, एई है, सहायक अभियंता हैं, सभी लोग जाँच कर रहे हैं, साथ में फायर की टीम भी है, वो भी जाँच कर रही है। हमारे साथ बात करने के लिए सहायक अभियंता प्रमोद सर हैं। प्रमोद सर, प्रमोद सर हमारे साथ हैं। सर क्या लगा, क्या दिख रहा है सर?
जो हम लोग देख रहे हैं और बहुत कुछ अभाव मिल रहा है।
हाँ हाँ अभाव है सर।
और हाँ।
बिल्डिंग बायोलॉज का पूरा धज्जिया उड़ाया गया है इन बिल्डरों के द्वारा।
नहीं बिल्डिंग बायोलॉज का नहीं कह सकते हैं और कोई नक्शा नहीं दे रहा है न फायर एडवाइजरी दे रहा है लेकिन अभी तो तत्काल मामला जो अग्नि से सुरक्षित सुरक्षात्मक उपाय का है इसको हम लोग नगण्य पा रहे हैं।
हाँ हाँ समन से। तो आपने सुना सभी की बातों को, पूरे टीम की बात है। सहायक अभियंता ने बताया, कार्यपालक अभियंता और फायर से जुड़े तमाम वो लोग हैं। पूरे चीरा चास ही नहीं, पूरे चास में तमाम जो बहुमंजिला इमारत हैं, पंद्रह मीटर से ऊपर हों या पंद्रह मीटर से नीचे हों, उन सभी बिल्ड बिल्डिंग की पूरी तरीके से जांच की जा रही है कि बिल्डिंग बायोलॉजी के साथ साथ फायर की सुविधा वहाँ है कि नहीं है। तो आप अगर अपना आशियाना खरीदने की तैयारी कर रहे हैं तो इन सब चीज़ों को ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखें, नहीं तो धनबाद जैसी घटना चास में या कहीं भी फिर से दोहराई जा सकती है। तो अपने जान माल की सुरक्षा स्वयं करें। तो आपने सुना हमारे जो नगर आयुक्त हैं वो घूम रही हैं मैडम, और सभी लोग घूम रहे हैं, जेई घूम रहे हैं, सहायक अभियंता घूम रहे हैं, घूम घूम कर पूरी हर बिल्डर की बिल्डिंग की जांच हो रही है कि किस प्रकार से बिल्डिंग बायोलॉजी उसमें है कि नहीं है। हमारे साथ बात करने के लिए स्थानीय नागरिक भी हैं, इनका भी अपार्टमेंट में क्या लग रहा है कि जो बिल्डर ने जो चीज़ आपको बता के दिया था ये अपार्टमेंट, उस वो वो चीज़ें मिल रही हैं कि नहीं मिल रही?
देखिए देखिए बिल्डर तो पूर्ण रूपेण इसको नहीं दिया, ठीक ना?
हाँ।
लेकिन निगम भी कहाँ कर दे रहा है। एक साल पहले से हम लोग लेटर दिए हुए हैं, बिल्डिंग के सामने पाँच फुट का रोड है, कम से कम एरा के अनुसार बीस फुट का रोड होना चाहिए। गाड़ी निकलने में परेशानी, पानी में परेशानी। रिसीविंग दिया है चेयरमैन मैडम का मोहर भी है, रिसीविंग भी है हम लोग के पास, सोसाइटी के अध्यक्ष के पास। निगम भी कुछ नहीं करता है, बिल्डर भी कुछ नहीं करता। हम लोग जाएँ तो जाएँ कहाँ, सांप छुछुंदर वाला हाल हो गया है। ना निकलना, ना अंदर जाना, ना बाहर आना वाला बात हो गया है। किसी तरह अपने ज़िंदगी पैसा लगा के काट रहे हैं, करे के करेगा।
क्या लगता है पैसा लगा के फंस चुके हैं बुरी तरीके से?
हाँ, बुरी तरह से फंस चुके हैं। इतना इतना पैसा लगा के कोई व्यवस्था, कोई सुविधा नहीं है। नाली का पानी अपने जोड़वाना, सारा चीज़ अपने करवाना, कुछ काम नहीं निगम करता है। अब बिल्डर तो भगवान भरोसे चलिए रहा है, दे दिया है वो अपना अपना सब चीज़ करके, यहाँ तक का है पेंटिंग तक सब अपने हम लोग करवाए हैं।
मतलब सोसाइटी में अब ये हो रहा है कि इसमें आप बिल्डर से खरीद लीजिए मकान, उसके बाद बिल्डर भाग जा रहे हैं और सो जो चीज़ है आपको अपना बनाना है, उसके बाद किसी को कोई लेना देना नहीं।
हाँ हाँ अपना अपना। वाह, कुछ नहीं, कोई कोई नहीं, ना निगम को, ना बिल्डर को, ना किसी को कुछ नहीं लेना देना है। अपना सोसाइटी में किसी तरह कैसे कैसे करके अपना जीवन यापन चल रहा है। और क्या बोला जाए। आप तो बाहर की स्थिति देखिए, यहाँ आइए, इधर आइए, इधर थोड़ा दिखाइए। रोड कहते हैं इसको, रोड कहते हैं। देखिए वो आगे चढ़ गया, निगम कहाँ देख रहा है? ये देखिए, ये बिल्डिंग में, ये बिल्डिंग आगे चढ़ के रोड में बना लिया।
हाँ हाँ।
कहाँ है निगम, कैसे पास कर दिया इसको? देखिए तो कैसे निगम पास कर दिया, कहाँ था निगम? आज आप फायर के लिए देखने आ रहे हैं, उस समय कहाँ था जब पाँच तल्ला बिल्डिंग बन गया? यहाँ रोड पर घुसा दिया जा रहा है। तुम बाबू जाओ अंदर जाओ, रोड पर घुसा दिया जा रहा है, गाड़ी कैसे निकलेगा वहाँ से? खाली देखिए तो ये सब निगम कभी देखता है? पाँच फुट का रोड है जी। हाँ
क्या लगता है निगम आज घूम रही है तो
खाना पूर्ति हो रहा है, खाना पूर्ति हो रहा है। फिर दस दिन एक महीना बाद सब लोग अपने अपने जगह पर चले जाएंगे। वो सब धनबाद का केस को लेके थोड़ा सा हाईलाइटेड किया जा रहा है, फिर सब शांत हो जाएगा, सब माहौल एक महीना बाद शांत हो जाएगा, नॉर्मल लाइफ हो जाएगा। हम लोग तो बहुत दिन से Bokaro में देख रहे हैं, यही सब स्थिति चल रहा है। ये सब हमारा नाम नागेंद्र सिंह हुआ, साई अपार्टमेंट, साई इनक्लब, इसी सामने वाला अपार्टमेंट में रहता है।
क्या नाम है आपका? कौन से अपार्टमेंट में रहते हैं?